Hello everyone, welcome back to the Law Aspirant. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे White Collar Crime की। White Collar Crime एक economic nature का क्राइम है जो कि रिस्पॉन्सिबल और हाईली स्टेटस पर्सन द्वारा कमिट किया जाता है। जो कॉन्सेप्ट है White Collar Crime का वो E.H Sutherland द्वारा दिया गया है। अगर हम जनरली बात करें सोसाइटी के अंदर दो तरीके के क्राइम्स होते हैं, Blue Collar Crime और White Collar Crime. E.H Sutherland का ये मानना है जो White Collar Crime है वो सोसाइटी के लिए ज़्यादा हार्मफुल है rather than the Blue Collar Crime. वहीं उन्होंने कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं Blue Collar Crime के, जैसे कि murder, Rape, Robbery, Gambling of traditional crimes. ये सभी के सभी एग्जाम्पल्स हैं Blue Collar Crime के। अब हम देखते हैं meaning of White Collar Crime. White Collar Crime एक upper और middle class का क्राइम माना जाता है। Definition of White Collar Crime, मैंने इस स्लाइड में दो ऑथर्स की Definition मेंशन की है, प्लीज एक बार आप पढ़ लेना। और यहाँ पर मैंने कुछ एग्जाम्पल्स भी मेंशन किए हैं White Collar Crime के, जैसे कि illegal exploitation of employees, manipulation of stock market, Commercial bribery, bribery of public officials directly और indirectly, fraud, illegal sale of alcohol. ये सभी के सभी एग्जाम्पल्स हैं White Collar Crime के। अब हम देखते हैं forms of White Collar Crime. चार मेन टाइप देखे गए हैं White Collar Crime के, जैसे कि fraud, bribery, corruption, aiding and abetting of criminals. Fraud हम जनरली सुनते रहते हैं डे टू डे लाइफ में, यानी कि चीटिंग, किसी के साथ धोखाधड़ी कर देना, ठीक है। दूसरा इसका फॉर्म है Bribery. इसके अंदर क्या होता है, जो पर्सन है वो वॉलेंटरीली जाता है किसी ऑफिसर के पास, उसे किसी भी तरीके की रिश्वत देता है। वो ज़रूरी नहीं है पैसे के फॉर्म में हो, वो किसी भी फॉर्म में हो सकती है, कोई भी वैल्यूएबल थिंग हो सकती है, ठीक है, ताकि वो जो ऑफिसर है कोई भी official act उस पर्सन के लिए कर दे, ठीक है। जो थर्ड फॉर्म है Corruption. Bribery और Corruption थोड़े सिमिलर से Meaning है इन दोनों का, बट इसमें थोड़ा डिफरेंस है। जो Corruption है वो आजकल हम सबसे ज़्यादा देख सकते हैं कि Corruption बहुत ज़्यादा सोसाइटी को हार्म कर रहा है, ये एक बहुत बड़ी सोशल प्रॉब्लम भी बन चुका है। Corruption में क्या होता है, जो ऑफिसर इन्वॉल्व होता है वो खुद डिमांड करता है किसी गिफ्ट की या फिर कैश पेमेंट की दूसरे पर्सन से। और Bribery के अंदर क्या होता है, जो पर्सन पैसे दे रहा है वो खुद वॉलेंटरीली ऑफर करता है किसी पब्लिक ऑफिसर को या फिर प्राइवेट ऑफिसर को कि किसी भी मॉनेटरी फॉर्म में या फिर किसी भी वैल्यूएबल फॉर्म में वो वॉलेंटरीली ऑफर करता है ऑफिसर को। और Corruption में क्या होता है, जो ऑफिसर इन्वॉल्व है वो खुद डिमांड करता है किसी गिफ्ट की या कैश पेमेंट की, ठीक है।
फोर्थ है aiding and abetting of criminals. इसके अंदर क्या होता है, जो बड़े बड़े लोग हैं, ऑफिशियल्स हैं, वो जो ऑक्यूपेशनल क्रिमिनल्स हैं उन्हें अबेट करते हैं, एड करते हैं ताकि वो क्राइम कमिट कर सकें, ठीक है। इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं जैसे proprietary of night clubs, common gambling house, ये एग्जाम्पल्स हैं aiding and abetting of criminals की। अब हम देखते हैं रीजंस, ऐसे कौन से रीजंस हैं जिसकी वजह से White Collar Crime society के अंदर बहुत ज्यादा ग्रो कर रहा है। पहला है ग्रीड। लोगों की जो लालसा है ना वो बहुत ज्यादा बढ़ती जा रही है, उसकी वजह से लोग White Collar Crime को ज्यादा कमिट कर रहे हैं, वो बहुत ज्यादा ग्रो हो रहा है, ठीक है। दूसरा है इजी एंड प्रोलॉन्ग्ड इफेक्ट। जैसे कि हम पहले बात कर चुके हैं, White Collar Crime एक economic nature का क्राइम है तो इजीली कमिट हो जाता है और इसका इफेक्ट फ्यूचरिस्टिक इफेक्ट होता है, तो जो पर्सन इन्वॉल्व होता है वो बार बार ये क्राइम कमिट करता है, ठीक है। थर्ड है कंपटीशन। मार्केट के अंदर हम सभी को पता है कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है और हर कोई पर्सन चाहता है कि वो दूसरे पर्सन से ज़्यादा दिखे, ज़्यादा हो, तो उस कंपटीशन की वजह से अपने आप को अच्छा प्रूफ करने के लिए लोग White Collar Crime का सहारा लेते हैं, ठीक है। फोर्थ रीजन है लैक ऑफ स्ट्रिंजेंट लॉज। हमारे इंडियन जो लॉज हैं वो इतने स्ट्रांग नहीं हैं कि हम White Collar Crime को रोक सके या फिर लोगों को पनिश कर सके जो White Collar Crime commit कर रहे हैं। फिफ्थ है लैक ऑफ अवेयरनेस। जो लोग इन्वॉल्व हो रहे हैं White Collar Crime commit करने में, ऑफिसर्स और जो पर्सन, अ, उन्हें एड कर रहे हैं, उन पर्सन्स को कई बार अवेयरनेस ही नहीं होती कि वो इस तरीके का क्राइम कमिट कर रहे हैं। सिक्स्थ है नेसेसिटी। कई बार कुछ लोगों की नीड बन जाती है या नीड होती है, उस नीड को पूरा करने के लिए लोग White Collar Crime का सहारा लेते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं कि व्हाइट कॉलर, अ, जो क्राइम है इसका इफेक्ट किस किस सोसाइटी पे किस किस वे में हो सकता है। इसका पहला इफेक्ट देखा जाता है कंपनी के अंदर। जो कंपनी है अगर उसमें कोई भी ऑफिसर White Collar Crime में कम वो कमिट कर रहा है या इन्वॉल्व हो रहा है तो इसका इफेक्ट कंपनी पे, उसकी सेल पर, उससे जुड़े उसके जो क्लाइंट्स हैं, उसमें जो employees हैं, कस्टमर्स हैं, उसके आसपास की सोसाइटी है, उस पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट देखा जाता है। वो जो पर्सन इन्वॉल्व है उस क्राइम में वो कहीं ना कहीं अपना कॉन्फिडेंट लूज कर देता है, अपने employees के साथ भी, अपने कस्टमर्स के साथ भी, सोसाइटी में भी अपने आप को मुंह नहीं दिखा पाता, अपने आप से नज़रें नहीं मिला पाता और कंपनी में भी उसका जो पोजीशन होती है वो कहीं ना कहीं इफेक्ट करती है। और जो लास्टली अगर हम इफेक्ट की बात करें वो ऑफेंडर्स पे भी देखी जाती है क्योंकि ऑफेंडर्स को अबेट किया जाता है, उन्हें पैसे दिए जाते हैं कि वो क्राइम कमिट करें तो वो पैसों के लिए जो ऑफेंडर्स हैं, ऑक्यूपेशनल ऑफेंडर्स हैं, उस पर भी इफ़ेक्ट होता है क्योंकि वो पैसों के लिए फिर वो काम करते हैं, ठीक है। अब देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट एरियाज जहाँ पर White Collar Crime सबसे ज़्यादा मिलता है आजकल। पहला है मेडिकल प्रोफेशन। इसमें लाइक जैसे फेक मेडिस मेडिकल सर्टिफिकेट दे देना या फिर Illegal एबॉर्शन कराना, सेल कर देना जो भी सैंपल के ड्रग्स होते हैं या मेडिसिन्स होती हैं। अगर हम कोविड के टाइम की बात करें तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा Illegal सेल हुई है वैक्सीन्स की, ऑक्सीजन सिलेंडर्स की और फेक वैक्सीन्स भी बनी हैं। तो ये कुछ एग्जांपल्स हैं जो कि White Collar Crime कमिट होता है मेडिकल प्रोफेशन के अंदर। अब दूसरा है लीगल प्रोफेशन, जिसके अंदर जैसे कि फेक एविडेंस प्रूफ प्रोवाइड कराना या फिर फेक विटनेसेस को प्रोवाइड कराना कोर्ट के अंदर या फिर नकली सर्टिफिकेट्स बनवा देना, तो ये सब White Collar Crime में भी ही इन्वॉल्व होता है जो कि लीगल प्रोफेशन द्वारा किया जाता है, ठीक है। थर्ड है इंजीनियरिंग प्रोफेशन। इसके अंदर जैसे कि हम लोग वर्क और जो भी मटेरियल हम यूज़ कर रहे हैं उसके प्रॉपर लिस्ट नहीं देना, उसका रिकॉर्ड मेंटेन अच्छे से नहीं करना या गलत माल यूज़ करना और दिखाना कि हम अच्छा माल यूज़ कर रहे हैं, ये सभी के सभी एक तरीके से White Collar Crime कमिट कर रहे हैं। अब एजुकेशनल प्रोफेशन में कैसे कि कुछ लोग होते हैं कि फेक प्रैक्टिस दिखाते हैं, जैसे कि गलत डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करते हैं। टीचर्स क्या करती हैं, गवर्नमेंट टीचर्स लोगों को गलत इंस्टीट्यूशंस में भेजती हैं अपने प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस को बेनिफिट देने के लिए। टीचर्स क्या करते हैं, बच्चों को गलत नोट्स प्रोवाइड करते हैं ताकि वो उनके ट्यूशन्स में, प्राइवेट एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में जाके पढ़ें। ये भी एक तरीके का White Collar Crime ही कमिट कर रहे हैं जो कि एजुकेशनल प्रोफेशन के अंदर देखा जाता है। अब हम बात करते हैं कुछ पेनल्टीज की White Collar Crime के अंदर। कुछ उससे जुड़ी कुछ पेनल्टीज हैं कंपनीज एक्ट में, जो कि है सेक्शन 447 बात करता है पनिशमेंट। अगर कोई भी पर्सन कमिट करता है fraud तो उसे इम्प्रिजनमेंट मिल सकती है not less than of six month और ये एक्सटेंड भी हो सकती है टेन इयर्स तक। दूसरा है सेक्शन 448 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013 जो कि बात करता है अगर हम फॉल्स स्टेटमेंट प्रोवाइड करते हैं उसकी पनिशमेंट की ये बात करता है, ठीक है।
अब हमें कुछ ऐसे मेजर्स लेने की नीड है या रेमेडीज की यूज़ करने की नीड है ताकि हम White Collar Crime को रोक सकें, उसे ख़त्म कर सकें। पहला है कि हमें पब्लिक अवेयरनेस करते रहना चाहिए, time to time public awareness होनी चाहिए। दूसरा है स्ट्रॉन्ग लॉज बनाने चाहिए और पनिशमेंट्स भी होनी चाहिए White Collar Crimes के लिए ताकि लोग डरें और ये क्राइम कमिट कम करें, ठीक है। थर्ड है हमें एक सेपरेट चैप्टर इंट्रोड्यूस करना चाहिए White Collar Crime के लिए और ऑक्यूपेशनल क्राइम्स के लिए इंडियन पिनल कोड जो एक्ट है हमारा 1860 उसके अंदर। फोर्थ है ये एक नीड बन चुकी है, अर्जेंट नीड बन चुकी है, जो नेशनल क्राइम कमीशन है उसे टैकल करना है ऐसे क्रिमिनल्स को और क्राइम को, ताकि वो अच्छे से सोसाइटी को रन आउट कर सकें और White Collar Crime को रोक सकें। Thank you for watching this video.